हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ऐसा ड्रामा एक्सप्लेन करने जा रही हूँ जो है तो पुराना बट अभी भी बहुत ज़्यादा फेमस है। सो अगर आपको भी थ्रिलर, क्राइम और टाइम ट्रेवलिंग वाला ड्रामा पसंद है तो ये ड्रामा ज़रूर देखें। सो ड्रामे की शुरुआत होती है जुलाई 2000 से, जहां हम देखते हैं एक छोटी लड़की को जिसका नाम यून रहता है। वो अपने स्कूल में देखती है कि सारे बच्चे खेल रहे हैं, उसके साथ खेलने वाला कोई नहीं है। फिर देखती है कि साइड में एक लड़का भी है अकेला, इसका नाम पाक रहता है। यून उसके पास जाकर खेलने का हाथ बढ़ाती है बट वो उसके साथ ना खेल के वहाँ से चला जाता है। फिर स्कूल छूटते टाइम बारिश होती है, सारे बच्चों के पेरेंट्स आते हैं उसे लेने के लिए। वो लड़की के पास छाता नहीं रहता है। पाक देखता है कि यून अकेली है, तब भी शर्म के मारे मदद का हाथ नहीं बढ़ा के वहाँ से भाग जाता है। आगे जाकर देखता है कि एक लेडी खड़ी हुई है जिसने रेड शूज़ पहनी हुई थी। फिर वही लेडी जाकर यून को लेकर जाती। फिर जब पाक घर पर खा रहा था, टीवी में न्यूज़ देखता है यून की किडनैपिंग के बारे में। फिर उसको स्कूल में भी पूरी मीडिया आ जाती है जो हर एक बच्चे से यून के बारे में पूछते रहते हैं। ये सब देख के पाक डर जाता है। उसको पहले का याद आता रहता है जहाँ पर उसके भाई को गिरफ्तार करके पुलिस ले जा रही थी। यून की किडनैपिंग की न्यूज़ पूरे सिटी में हंगामा मचा के रखी हुई थी। इतनी छानबीन करने के बाद वो लोग को एक सस्पेक्ट मिलता है। फिर पाक देखता है न्यूज़ में आता है कि किडनैपर ने 50 मिलियन पैसे मांगे थे। जिस लेटर के जरिए मांगे थे उसके फिंगरप्रिंट से जून नाम का बंदा पाया गया है। पाक देखकर बोलता है कि किडनैपर तो कोई लेडी थी, तो फिर पुलिस स्टेशन जाता है बट वहाँ जाकर डरता भी रहता है जो उसके भाई के साथ हुआ था वो सब सोच के। बट तब भी वो पुलिस वालों को बताने की कोशिश करता रहता है कि किडनैपर कोई लड़का नहीं लेडी है, बट उसका कोई नहीं सुनता क्योंकि सब बहुत ज़्यादा ही बिजी रहते हैं जून को ढूंढने में। फिर यून की लाश मिलती है जिसकी वजह से सभी लोग बहुत ज़्यादा दुखी थे। जून नहीं मिलता है तो लोग कंसीडर कर लेते हैं कि हो सकता है वो देश छोड़कर चला गया होगा। उसकी माँ पुलिस स्टेशन के बाहर अपनी बेटी के लिए इंसाफ मांगते हुए खड़ी रहती है। ऐसे ही साल बीत रहे थे। पाक हमेशा देखता है कि उसकी माँ खड़ी है। न्यूज़ में भी आता है कि स्टैच्यू ऑफ लिमिटेशन यून की केस की ख़त्म होते जा रही है, मतलब 19 जुलाई 2015 से पहले अगर कल्प्रिट को नहीं पकड़ेंगे तो फिर उसके बाद उसको सज़ा नहीं हो सकती है। फिर ड्रामा ले जाता है 2015 में, जहां सिर्फ तीन दिन बचे रहते हैं यून के case of statute of limitation को ख़त्म होने में। फिर देखते हैं पाक को जो एक रेस्टोरेंट में बैठकर एक रिपोर्टर को सेलिब्रिटी के बारे में न्यूज़ देता रहता है, अपनी साइकोलॉजी वाला दिमाग लगा के उसको बताता रहता है कि किस किस सेलिब्रिटी के बीच में अफेयर चल रहा है। फिर उसी रेस्टोरेंट में एक लड़की आती है जो बार बार उसकी तरफ देख रही थी। जब रिपोर्टर पाक से पूछता है कि तुम्हें ये सब खबर कैसे मिल जाती है, तब वो लड़की बोलती है दूसरों की कचरों में हाथ डालकर। वो रहती है डिटेक्टिव सोहन। फिर वो पाक को पुलिस स्टेशन ले जाती है। तब मालूम पड़ता है कि पाक भी एक पुलिस ऑफिसर है। सोहन उसको बोलती है कि सेलिब्रिटी ने तुम पर केस लगाई है स्टॉकिंग का, मतलब वो उसके बारे में जानने के लिए जो उसके घर के आसपास घूमता था उसकी वजह से। पाक बोलता है स्टॉकिंग, किसी के कचरा देखना स्टॉकिंग होता है क्या? फिर चियोल बोलता है तुम पुलिस वाले हो के उसके घर के आसपास घूमने, दूसरे तुम्हें वो भी कम पड़ा तो तुम रिपोर्टर को इन्फॉर्मेशन दिए ताकि तुम और पैसे कमा सको।
वो बोलता पैसे? मैंने कोई पैसे नहीं लिए, ये मेरी हॉबी है, मैं पैसों के लिए ये सब नहीं करता। चियोल बोलता ये सुनने वाला तो है नहीं, इसकी रिपोर्ट एक्सेप्ट करके इस पर केस डाल दो कि कैसे ये पुलिस वालों की इज्जत खराब कर रहा है। पार्क बोलता इज्जत? मैं बताऊँ पुलिस वाले अपनी इज्जत कैसे खराब कर रहे हैं। फिर वो सोहन का पूरा डेस्क देखता है कि इतने सारी फाइल रखी हुई है जो सॉल्व नहीं हुए हैं और मुझ जैसे शरीफ को उठाकर लेकर आ गई। फिर उसके डेस्क पर देखता है एक बैटमैन की फोटो रहती है जिस पर लिखा रहता है कि हर एक हथकड़ी ढाई लीटर आंसू लेकर घूमता है। वो बोलता है कुछ ज़्यादा नहीं हो गया, बैटमैन की फ़ैन हो। फिर चियोल का डेस्क देखकर बोलता है इस डेस्क पे केस की फाइल छोड़ के बाकी सारी फालतू चीज़ें मिलेगी। फिर बोलता है दाव लगा के बोलता है इस सब में ना उस सेलिब्रिटी के मैनेजर का कार्ड भी होगा, उस मैनेजर ने ही रिपोर्ट किया था ना। वही मैं सोचूं कि वॉयलेंट क्राइम डिपार्टमेंट वाले मुझ जैसे को क्यों पकड़े, बात करते हुए इज्जत की ना। तभी सेलिब्रिटी कॉल करके बोलती है कि हम रिपोर्ट विड्रॉ करते हैं। तो पार्क बोलता है अब मैं तो चुप नहीं बैठने वाला हूँ, मैं नहीं छोड़ूंगा। तो सोहन बोलती है कि हाँ ठीक है, देखते हैं कि कौन जीतता है और कौन हारता है, बैठ जाओ। वो डर के चला जाता है। तो सोहन उसको एक सजेशन देती है कि हो सके तो दूसरा कुछ काम शुरू कर दो, क्योंकि पुलिस बनना तुम्हारे बस की नहीं है। वो थोड़ा आगे जाता है तो वहाँ का कॉरिडोर देखकर उसको पहले का याद आता है कि बचपन में भी वो वहाँ आया था। फिर पहले का दिखाता है जहाँ पर छोटा पार्क पुलिस स्टेशन में रहता है। तभी कोई पुलिस वाला उससे पूछता है तो वो डर के भागता है, जिससे वो डिटेक्टिव जेहन से टकराता है। उसके हाथ का पेपर जेहन रख लेता है। फिर वो जाता है और प्रेजेंटेशन देता है यून के केस पे, जहाँ वो वही सब बताता है और ये भी बताता है कि जून सस्पेक्ट के फिंगरप्रिंट लेटर पे थे जिसमें उसने 50 मिलियन के डिमांड किया था और जून के क्रेडिट कार्ड से लड़कियों वाले सामान बहुत खरीदे हैं, मतलब उसकी कोई गर्लफ्रेंड भी होगी। तो चीफ बोलता है कि सस्पेक्ट होने के बाद भी उसको ढूंढ नहीं पा रहे हो। तभी वहाँ एक आके बोलता है कि एक और लेटर भेजा है जिसमें फिर से जून पैसे की डिमांड कर रहा है। तो चीफ सारी पुलिस को काम पर लगा देता है। इधर जेएन बोलता है कि हर जगह जून के अंगूठे का ही निशान है, बाकी उंगली का नहीं है। मुझे लग रहा है कोई इसको फंसाना चाहता है, हमें उसकी गर्लफ्रेंड के बारे में और पता करना चाहिए। चीफ बोलता है जो करना है खुद से करो, वैसे भी तुम्हें अकेले काम करने में मजा आता है ना। चीसो बोलता है कि रहने दो, हम लोग ने पहले ही जून की ज़िंदगी में जितनी भी लड़कियां थे सबके बारे में देख चुके हैं। पाक बोलता है तुम भी बस करो चीफ के चमचे। फिर जेएन कॉल रिकॉर्ड चेक करने लगता है। तभी वहाँ पर सोहन यूनिफॉर्म पहन के आती है जिसने अभी भी ट्रांसफ़र ली थी और उसको बोलती है कि हमने जो बात किए थे उसका क्या। तो जेहन बोलता है कि वो भी सॉल्व हो जाएगा, पहले मुझे ये केस ख़त्म करने दो फिर हम बैठकर बात करेंगे, बोलकर चला जाता है। यहाँ प्रेजेंट में सोहन फाइल सब देखती रहती है। तभी चियोल आकर बोलता है कि मैंने कोई रिश्वत नहीं लिया हूँ, उस सेलिब्रिटी के मैनेजर ने तो बस मुझसे मदद मांग रहा था, सच बोल रहा हूँ। फिर उसकी आधी फाइल ले लेता है और बोलता है कि मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ ना। वहाँ पास में जेएन गाड़ी में बैठकर पाक का पेपर देखता है जिसमें लिखा था किडनैपर लड़का नहीं लेडी है। उस पर वो उतना ध्यान नहीं देता और वहाँ से जाता है। इधर प्रेजेंट में पार्क बाहर आके देखते हैं एक बड़ा सा ट्रक खड़ा है जिसकी वजह से वो अपनी गाड़ी नहीं निकाल सकता था। उधर जेएन एक पेपर में देखता है मेंटल हॉस्पिटल के बारे में तो उधर जाता है। इधर पार्क वो गाड़ी वाले को कॉल करने की कोशिश करता है बट कॉल नहीं लगता। तब टाइम ग्यारह इक्कीस हो रहा था।
उधर जे एन हॉस्पिटल में पहुंचकर छानबीन करता है, फिर जैसे ही ग्यारह तेईस होता है जे एन की वॉकी टॉकी पे सिग्नल आने लगता है। फिर वो डिटेक्टिव पार्क को बोलता है कि मेरी आवाज़ आ रही है एंड यहाँ प्रेजेंट में पार्क को ट्रक की कचरे की थैली में से कुछ आवाज़ आने लगती है, तो वो थोड़ा शॉक हो जाता है। फिर जेएन बोलता है कि मैं मेंटल हॉस्पिटल में आया हूँ, बिल्डिंग के पीछे एक मैन हॉल में जून की लाश पड़ी हुई है जो सस्पेक्ट था यून की किडनैपिंग केस में। जून का एक अंगूठा गायब है, तो हो सकता है शायद किसी ने इसको मार के एंड सुसाइड का दिखावा किया होगा। इधर ये सब सुन के पार्क जल्दी से वो बैग में ढूंढता है तो उसको वॉकी टॉकी मिलता है। जेएन बोलता है कि कोई और कल्पित है, जून कल्पित नहीं है। इधर पार्क बोलने लगता है कि कौन हो तुम, क्या बोल रहे हो ये सब, और ये मेंटल हॉस्पिटल कहाँ है? जेएन बोलता है कि तुमने ही तो मुझे बताए थे ये जगह के बारे में। तभी जेएन के पीछे से कोई गुजरता है तो वो डर के पीछे देखता है और फिर पूछता है कि तुम मुझे यहाँ आने से क्यों मना कर रहे थे, क्या होने वाला है यहाँ पर? तभी कोई पीछे से जेएन के सिर पे मारता है। यहाँ पार्क पूछता है कि क्या बोल रहे हो तुम, क्या तुम मुझे जानते हो? फिर वो देखते हैं कि इस वॉकी टॉकी पे सिग्नल आना बंद हो गया, तो उसको मार मार के भी देखता है बट कुछ भी नहीं होता। फिर वो इधर उधर देख कर खुद को एक चमाट मारता है कि मैं सपना तो नहीं देख रहा था, बट उसको बहुत ज़ोर से लगती है। फिर अपनी गाड़ी लेकर निकलता है पुलिस स्टेशन के बाहर, यून की मॉम को देखता है। फिर उसको पछतावा भी रहता है कि काश अगर उस दिन वो यून की तरफ मदद का हाथ बढ़ाया होता तो शायद उसके साथ वो सब ना हुआ होता। फिर वो जाता है अपने पुलिस स्टेशन, वो वॉकी टॉकी बहुत पुराने पुलिस वाले को दिखाता है तो वो बताता है कि ये हमारे ज़माने में यूज़ करते थे, इसमें तो बैटरी भी नहीं है तो चलेगा कैसे? ये सुनकर वो और शौक हो जाता है। फिर सोचता है कि ज़रूर मैं बहुत काम कर रहा हूँ, तभी मुझे ऐसा लग रहा होगा। बट उसको जेएन की बात याद रहती है मेंटल हॉस्पिटल की, तो फिर वहाँ पर वो पहुँच जाता है, अंदर जाकर सारी चेकिंग करता है। फिर बिल्डिंग के पीछे पहुँच के एक मैन होल में बहुत डर डर के देखता है, बट वहाँ पर कुछ भी नहीं होता है। तो उसको लगता है कि ज़रूर मैं पागल हो गया हूँ, इसमें तो बैटरी भी नहीं है तो फिर ये कैसे चलेगा। फिर थोड़ा आगे बढ़ता है तो एक और मैन होल दिखता है, तो वहाँ ऐसे ही जाता है चेक करने, बट वहाँ पर लाश देख के डर जाता है। फिर वो हिम्मत करके वापस से देखता है तो सिर्फ हड्डी पड़ा हुआ है। फिर पुलिस लोग वहाँ आते हैं। सोहन पार्क से पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे थे और ये लाश कैसे मिली? उसको कुछ समझता नहीं है तो बोलता है कि हो सकता है थोड़ा अजीब लगे बट कुछ भी मत पूछना, बस ये हड्डी का डीएनए जून से मैच करके देखना जो सस्पेक्ट था यून की किडनैपिंग का पंद्रह साल पहले। फिर फोरेंसिक टीम देख के बताती है कि जेंडर मेल है। सोहन उम्र पूछती है तो वो बोलती है कि ये वो नहीं है जिसे तुम ढूंढ रही हो, इसकी उम्र बीस साल की होगी और इसके अंगूठे शायद स्काल्पेल से ज़बरदस्ती काटा गया है। तभी डीएनए रिपोर्ट आ जाती है। वहाँ पाक एक से पूछता है जेएन के बारे में, तो वो बताता है कि करंट में तीन लोग हैं पुलिस में जेएन नाम के, बट वो लोग यून के केस के बारे में नहीं जानते। पाक बोलता है फिर क्या मैं भूत से बात किया, पागल हो गया हूँ। तभी सोहन आके उसे रूम में ले जाके पूछती है कि तुम्हें कैसे पता वो लाश जून की है। ये सुन के वो और शौक हो जाता है कि जो उसने बोला था वो सब सच निकला। सोहन बोलती है कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान जून के जितने भी निशान मिले थे सिर्फ उसके अंगूठे के थे और इस बॉडी में उसका अंगूठा गायब है। जरूर यून की किडनैपर ने ही जून को मारी होगी, तो सिर्फ कल्प्रिट को ही पता होगा जून की लाश किधर है, तुम्हें कैसे पता चला? तभी वहाँ चीसो आता है और बोलता है कि सारी जून की फाइल मुझे दे देने। सोहन बोलती है कि मुझे पता लगाना है कि उसको कैसे मारे और क्यों मारे।
बाकी सबूत के लिए फॉरेंसिक देख रही है। बट वो बोलता है कि पंद्रह साल पहले कल्पिट को नहीं ढूंढ पाए तो तीस घंटे बचे, उसमें क्या कर पाओगी? सोहन ना चाहते हुए भी अपने कैप्टन को वो फ़ाइल दे देती है। पाक को समझता नहीं कि क्या हो रहा तो चिल्लाता है। चियोल बोलता है कि पुलिस एजेंसी केस को बंद कर देगी, इसलिए जाओ यहाँ से। उधर चीसो वो फ़ाइल जाके किम को देता है और बोलता है कि जेहन सही बोल रहा था, इस लाश का अंगूठा ही गायब है सिर्फ़। बट किम बोलता है पंद्रह साल पुराना लाश है, हो सकता है डैमेज हो गया होगा। बट जब वो बोलता है कि फॉरेंसिक बोली है कि स्काल्पे से काटा गया है तो वो बोलता है कि हिम्मत कैसे हुई मुझे उल्टा जवाब देने की? तुम ज़िम्मेदारी लोगे अगर जेएन का केस भी एक्सपोज हो गया तो? हाँ मेरे ख्याल से सुसाइड बोलना ठीक रहेगा। उधर पाक सोहन को बोलता है कि ऐसे ही हार मान लोगे क्या? तुम पूछ रही थी ना मैं कल्पित को जानता हूँ कि नहीं, तो सुनो मैंने कल्पित को देखा हूँ, बट वो जून नहीं एक लेडी है। वो बोलती फिर इतने दिन से कुछ बोले क्यों नहीं? वो बोलता मैंने बहुत कोशिश किया, कोई मेरी सुना ही नहीं, मुझे लगा कुछ पुलिस वाले होंगे पकड़ लेंगे, बट टाइम बीतता गया और कुछ नहीं हुआ। मैं बार बार पुलिस स्टेशन गया बट कोई नहीं सुना, ना पहले सुनते थे और ना ही अभी। मुझे बाद में रीज़न पता चला, अगर वो लोग मेरी बात सुन लेते और रीओपन करते केस को तो पुलिस को मानना पड़ता कि वो लोग ने केस को अच्छे से सॉल्व नहीं किए और उसकी वजह से शर्मिंदा भी उठाना पड़ता ना। उधर देखते हैं कि चीफ जाता है यून की माँ के पास और उनको बोलता है कि कल्पित ने सुसाइड कर लिया है, सॉरी इतना लेट के लिए। उसकी माँ रोने लगती है। इधर पार्क सोहन को बोलता है कि तुम भी बाकी पुलिस वालों के जैसे मुझे नज़रअंदाज करोगी। वो बोलती कि मैं पकड़ूँगी उसे, के लिए क्या करोगी, मैं भी हेल्प करता हूँ। बट वो बोलती है मैंने तुम्हें बोली थी ना तुम पुलिस बनने के लायक नहीं, इसलिए घर जाओ। सोहन बाहर जाती तो सारी मीडिया घेर लेती है और सवाल करने लगती है कि क्या चल रहा है, क्या सही में उसने सुसाइड किया है? तो पाक बोलता है कि नहीं, जून का मर्डर किया गया है, मैंने ही उसकी लाश को पहले मेंटल हॉस्पिटल में देखा था जिसका अंगूठा नहीं था। कल्पित एक नर्स पंद्रह साल पहले उस हॉस्पिटल में काम करती थी एंड वो स्कल्पेल का इस्तेमाल अच्छे से करना जानती है। फिर कल्पित को बोलता है तूने पंद्रह साल अच्छी ज़िंदगी जी ली है, बट अब हमारे पास मजबूत सबूत है, तू बच नहीं पाएगी। तभी सोहन उसको अंदर लेके जाती है और बोलती कि क्या कर रहे हो? वो बोलता है तुमने ही बोली थी ना तुम उसको पकड़ोगी, यही तरीका है क्योंकि हमारे पास सिर्फ सत्ताईस घंटे बचे हैं। उधर किम बड़ा खुश था, उसको लगा कि उसी बहाने उसकी पब्लिसिटी हो गई होगी, बट जब टीवी ऑन करता है तो पाक की बातें सुन के शौक रहता है। वहाँ एक हॉस्पिटल में नर्स न्यूज़ सुन के डर जाती है। फिर इधर ये लोग पुलिस स्टेशन में बैठे रहते हैं, तभी चीसू आकर चिल्लाता है कि दिमाग नहीं है दोनों के पास, मीडिया में सारी बातें बता दी है। तो सियान रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है और बोलती है कि मैंने ही इसको बोली थी बोलने के लिए, क्योंकि जिनका मर्डर हुआ था उसने सुसाइड नहीं किया था एंड अब तो हमारे पास एक विटनेस भी है। तब पाक बताता है कि मैंने देखा था उस लेडी को, ऊपर से नीचे तक उसने जो भी पहनी थी सब नए और महंगे लग रहे थे एंड उसने रेड शूज़ भी पहनी हुई थी। कैसे उसने एक बच्ची को किडनैप की थी अपने फ़ायदे के लिए, तो इससे लग रहा है कि वो किसी की परवाह नहीं करती है। ऐसा नहीं हो सकता है कि जुन उसका साथ मिला होगा, ज़रूर जुन उसको पकड़ लिया होगा और उसको बोल रहा होगा सरेंडर करने को, तो वो सोची होगी कि इसको मैं मार के बकरा बनाऊंगी, वरना वो कैसे मारती है अपने से ज़्यादा मजबूत आदमी को। ज़रूर उसको हॉस्पिटल लेके गई होगी जो एरिया वो अच्छे से जानती है, फिर उसको वहीं पर इंजेक्शन देकर उसको मारी होगी एंड उसका अंगूठा काटती होगी।
वो एरिया बंद होने वाला था तो हर किसी को अलाउ नहीं था जाने। उसकी रेड लिपस्टिक और रेड शूज से अलग उसके नाखून जो एकदम ही साफ थे, क्योंकि मैनिक्योर नहीं कर सकती थी अपनी जॉब की वजह से। ज़रूर वो नर्स होगी उस हॉस्पिटल में जो स्काल्पेल का इस्तेमाल करना अच्छे से जानती हो। चीसो बोलता है कि इसका कोई सबूत नहीं है, तो सुवन बोलती है जिस हिसाब से जून की लाश मिली है उसका स्काल्पेल से अंगूठा काटना, उसको ड्रग देकर मारना, ये सारी वही कर सकते जो मेडिकल फील्ड में हो। एंड मैंने फाइल मंगाई हूँ वो हॉस्पिटल बंद होने से पिछले पाँच साल का, जिसमें सिर्फ दो लेडीज़ डॉक्टर थी, एक चालीस उम्र की और दूसरी मैटरनिटी लीव पर थी। और अगर जून का क्रेडिट कार्ड देखा जाए जिसमें जो सामान खरीदे थे वो किसी बीस साल की लड़की ने ली होगी। पंद्रह साल बीत गया है तो मतलब अभी तीस चालीस की उम्र होगी, मतलब कोई डॉक्टर नहीं नर्स है। फिर देखते हैं कि उस हॉस्पिटल में से एक नर्स पूरा बैग पैक करके जाती है। दूसरी नर्स बात करती है कि कैंग कहीं दिख नहीं रही है ना, वही हॉस्पिटल में काम करती थी ना। न्यूज़ देखकर तो मुझे बहुत डर लगने लगा है। तभी नर्स जिन आके बोलती है अपने काम पर ध्यान दो। यहाँ चीसू बोलते हैं कि क्या करोगी, सौ से ज़्यादा नर्स से कैसे ढूंढोगी, क्या तुम सबसे मिलोगी, हमारे पास जितना टाइम बचा है उसमें। तब पाक बोलता है कि हमें सबसे मिलने की ज़रूरत नहीं है, मैंने न्यूज़ में इसलिए बोला था ताकि कोई ना कोई हमें टिप्स दे सके, क्योंकि कोई ना कोई इस कल्पित को जानता होगा। चीसो पूछता अभी तक कितने कॉल आए, एक भी नहीं ना। वो बोलता है कि कम से कम एक घंटा तो लगेगा, पहले वो लोग अपने ही कलीग पे शक करेंगे कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, फिर उस पर डाउट करेंगे अगर वो कुछ भी अजीब हरकतें करेगी तो, क्योंकि मैंने मीडिया में बोला कि हमारे पास पक्का सबूत है तो ज़रूर वो कुछ अजीब हरकत करेगी या तो डर के भागेगी। तभी कॉल आता है और नर्स के बारे में बताता है। ऐसे ही कॉल आने लगते हैं तो सोहन चीसो से परमिशन मांगती है ऑफिशियली इन्वेस्टिगेट करने के लिए। वो अलाउ करता है और बोलता है कि 24 घंटे में कल्पित को ढूंढ के उसे कन्फेस करवाओ। फिर ये दोनों निकलते हैं। पाक बताता है कि जून का क्रेडिट कार्ड यही यूज़ करती थी, मतलब लोगों को स्कैम करना और शॉपिंग में ब्रांडेड चीज़ खरीदना इसको पसंद है। ये लोग सारे नर्स का लॉकर जाकर देखते हैं जिसका भी कॉल आया रहता है, बट वैसा नहीं मिलता। पाक बोलता है कि कल्पित बहुत स्मार्ट और क्विक एक्शन करने वाली है, अपने फायदे के लिए वो कुछ भी कर सकती है, हमें जल्दी उसको पकड़ना होगा। वहाँ कैंग जाती रहती है। इधर हॉस्पिटल में ये नर्स जिन सोचती रहती है कि कॉल करूँ या नहीं। फिर छः घंटे बचे रहते हैं, फिर वही नर्स का कॉल आता है तो ये लोग जाके देखते हैं कैंग के लॉकर में रेड शूज़ और कैलेंडर में मार्क है। फिर वो फोटो पार्क को भेजते तो वो लोग समझ जाते हैं कि वो वही है। फिर उसको ट्रैक करने की कोशिश करते हैं बट मोबाइल ऑफ रहता है। फिर क्रेडिट कार्ड से पता चलता है उसने बुसान में होटल बुक की है, बट जाने का टाइम नहीं रहता है। तो चीसो बोलता है वहाँ के ब्रांच को कॉल करके बोलो जल्दी पकड़ने और कुछ भी है हेलीकॉप्टर यूज़ करो और लेके आए उसको। फिर एक घंटा चालीस मिनट रह जाते हैं। ये दोनों भागते हुए अंदर जाते हैं। वहाँ यून की माँ पूछने लगती कि मैंने सुनी कल्पित कोई और है, मेरी बेटी को मारने वाली मिल गई क्या? वो लोग ना चाहते हुए भी कुछ भी नहीं बता पाते। फिर अंदर चीसू बोलता है कि सारे सब वो चेक हो ही रहे हैं, हमारे पास टाइम नहीं है इसलिए उससे कन्फेस करवाओ। फिर सोहन जाकर सवाल पूछती है बट उसको कुछ भी नहीं समझता है जो उसे पूछ रहे थे। बाहर पार्क सोच में बैठा रहता है तो चौल बोलता है कि अभी घर जा, जो हो सकता था तुमने किए। वो पूछता है उसने शूज़ कौन से कलर का पहनी थी, मैं सोच रहा हूँ अगर उसको भागना ही था तो वो अपने शूज़ क्यों नहीं लेके गई।
तभी चियोल बोलता है उसके ब्राउन शूज़ थे। तब पाक कुछ सोच के हैरान रहता है। उधर सोहन पूछती है न्यूज़ के बाद तुम गायब क्यों हो गई? तो वो बोलती है मैंने बस एक दिन की छुट्टी ली थी, चाहो तो नर्स जीन से पूछ सकती हो। उसने ही बोली थी कि वो हॉस्पिटल में इन्फॉर्म कर देगी। तभी पाक आके उसका शूज़ देखता है और उसका हाथ देखता है, फिर बोलता है कि ये कल्प्रिट नहीं है। लॉकर में कप का फेस लेफ्ट था, मतलब उस लॉकर का मालिक लेफ्ट हैंडेड है, कल्प्रिट कोई और है। सोहन पूछती कौन है फिर? फिर देखते हैं कि जो नर्स ने कंप्लेन की थी वही न्यूज़ देखकर डर जाती है। जैसे कि पार्क ने बोला था कि वो स्मार्ट और क्विक है, तो वो टाइम का अंदाज़ा लगा के एंड मोमेंट पे कॉल की ताकि पुलिस लोग कैंग पे टाइम पास कर सके, इसलिए उसने अपने लॉकर का नाम टैग कैंग से चेंज कर ली थी। पार्क बोलता है मुझे लगा वो भागेगी, बट उसको मज़ा आ रहा था पुलिस लोगों को बेवकूफ़ बनाने में। वो समझते कि वो ज़्यादा ही स्मार्ट है, ज़रूर वो यहीं कहीं होगी देखने के लिए कि पुलिस कैसे बेवकूफ़ बन रहे हैं। फिर ये लोग सब बाहर जाते हैं उसको ढूंढने के लिए। अब सिर्फ चालीस मिनट बचे रहते हैं। वहाँ पार्क को ढूंढते ढूंढते एक रेस्टोरेंट में वो दिखती है जो पहले जैसी ही रहती है। पार्क ऊपर जाता है तो वो नीचे जाती रहती है। पार्क उसका पीछा करता है। फिर रोड क्रॉस करते टाइम एक बड़ी ट्रक आती है, उसे लगता है वो उसे खो देगा, बट फिर ट्रक जाती है तो देखता है कि उसके सामने सोहन है। दोनों तरफ से उसे घेर लेते हैं। अब बीस मिनट रह जाते हैं एंड यहीं पे एपिसोड खत्म हो जाता है। आगे देखते हैं कि जो गुनाह उसने पंद्रह साल में कबूल नहीं की वो बीस मिनट में करेगी या नहीं, क्या उसको पंद्रह साल बाद सजा मिलेगी या नहीं, जानने के लिए नेक्स्ट एपिसोड जरूर देखें।
तो नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। अगर ड्रामा अच्छा लग रहा हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.